Welcome to our YouTube channel math solution. आज के इस वीडियो में हम लोग एक से दस हज़ार तक के सभी का रोमन अंक लिखने वाले हैं। जिन दोस्तों को एक से सौ तक या दस हज़ार तक रोमन अंक नहीं आता है लिखने के लिए, वो इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। पहला एक का क्या होता है, तो आप सिंपल सा एक का दे दीजिए इस तरह आई, ठीक। दो का क्या होता है, दो गो आई दे दीजिए। तीन का क्या होता है, तीन गो आई, ठीक। उसी प्रकार चार का होता है, पहले आई दे दीजिए, उसके बाद भी दे दीजिए। पाँच का इस तरह भी, छः का क्या होगा, भी आई, सात का भी डबल आई। यहाँ पर बिंदा मत दीजिएगा, इसी तरह रहने दीजिए, ठीक। उसके बाद आठ का हो जाएगा भी तीन गो आई, नौ का आई एक्स और दस का एक्स। देखिए एक से दस तक ही आपको सही ढंग से याद रखना पड़ेगा, क्योंकि इधर जितना भी बनेगा वो एक से दस तक जो याद रहेगा तभी आपको इधर बनेगा। उसी प्रकार देखिए ग्यारह होता है दस में एक जोड़ने पर, तो दस का होता है एक्स, लिखते हैं एक्स और एक को मिला देंगे तो क्या हो जाएगा ग्यारह। उसी तरह बारह होता है दस को दो जोड़ने पर, दस में दो जोड़ते हैं तो बारह होता है, दस दो बारह। उसी प्रकार दस तीन तेरह, दस चार चौदह, दस पाँच पंद्रह, दस छः सोलह, दस सात सत्रह, तो सत्रह का क्या हो जाएगा एक्स भी आर डबल आई, ठीक। अठारह का हो जाएगा एक्स भी ट्रिपल आई, उन्नीस का हो जाएगा एक्स आई एक्स, ठीक, और बीस का डबल एक्स हो जाएगा। इसी प्रकार तीस का क्या होगा ट्रिपल एक्स, लेकिन चालीस का चार गो एक्स मत दीजिएगा, पहले चालीस से पहले पचास का जान लीजिए। पचास का होता है एल और पचास में दस कम होता है, इसलिए इसमें एक्स एल देंगे। जैसे यहाँ पर देखिए दस में एक कम होता था नौ, तो एक कम कर दिए, जितना कम वाला रहेगा तो इसको इस साइड लिखते हैं। उसी तरह यहाँ पर भी यानी पचास में दस कम है तो इसको क्या बोलेंगे चालीस। कोई भी तीन बार ही रिपीट होता है, उसके आगे चार बार मत रिपीट कीजिएगा। अगला है साठ, तो एल एक्स यानी पचास दस साठ। सत्तर है तो पचास बीस सत्तर। उसी तरह अस्सी है तो पचास और तीस कितना अस्सी। लेकिन अब पचास चार गो एक्स मत दीजिएगा कि नब्बे पुर जाएगा, ऐसा नहीं, पहले सौ का लिख लीजिए। सौ का क्या होता है तो सौ का होता है सी, और सौ में दस कम है इसलिए सी लिख देंगे, इससे पहले क्या लगा देंगे एक्स, यानी एक्स सी हो गया क्या नब्बे का। अब देखिए एक सी मतलब एक सौ, तो दो सी दे देंगे तो दो सौ। उसी प्रकार तीन गो सी दे देंगे तो तीन सौ, क्या हो जाएगा तीन सौ। नेक्स्ट है चार सौ, यहाँ पर तीन गो सी दिए हैं।
नेक्स्ट है चार सौ। तो देखिए चार सौ को क्या लिखिए, उससे पहले पाँच सौ को जान लीजिए। पाँच सौ का होता है डी, पाँच सौ का क्या होता है डी, और कहने का मतलब पाँच सौ में एक सौ कम होता है तब उसको बोलते हैं चार सौ, इसलिए डी लिख देंगे और डी से पहले हम लोग एक सी लिख देंगे। क्या लिख देंगे? सी। इसका मतलब ये चार सौ हो गया। उसी तरह छः सौ पहले लिखेंगे डी, उसके बाद एक सी लिख देंगे, डी सी हो जाएगा छः सौ। सात सौ डी डबल सी, फिर आठ सौ डी ट्रिपल सी। लेकिन नौ सौ लिखने से पहले आप एक हज़ार को जान लीजिए। एक हज़ार का होता है एम, एक हज़ार का क्या होता है एम, और एम में कहने का मतलब एक हज़ार में कितना कम है, एक सौ कम, तब नौ नौ सौ होगा, इसलिए सी पहले दे दीजिएगा कम के लिए। उसके बाद देखिए एक हज़ार का एम हो गया, दो हज़ार का क्या हो जाएगा डबल एम, तीन हज़ार का क्या हो जाएगा, तो तीन हज़ार का लिखिएगा ट्रिपल एम। लेकिन चार हज़ार का चार गो एम मत लिखिएगा, चार हज़ार का चार गो एम नहीं लिखेंगे, इसमें क्या करेंगे चार लिख देंगे। क्या लिख देंगे चार, और उस पर एक रेकरिंग दे देंगे, इसका मतलब है चार हज़ार। चार पर रेकरिंग दे देंगे, इसका मतलब कितना हो जाएगा चार हज़ार। उसी तरह पाँच हज़ार में पहले पाँच लिख दीजिए, उस पर एक रेकरिंग दे दीजिएगा, उसका मतलब पाँच हज़ार। छः हज़ार का क्या हो जाएगा, छः लिख दीजिए, उस पर एक रेकरिंग, देखिए रेकरिंग सटा कर ही दीजिए, अच्छा रहेगा। उसके बाद सात हज़ार में सात पहले लिख दीजिए, उस पर एक रेकरिंग दे दीजिए, ठीक। आठ हज़ार में आठ लिख दीजिए, उस पर एक रेकरिंग, ये आठ हज़ार हो गया। लेकिन नौ हज़ार के लिए आप लोग पहले नौ लिखिएगा, कैसे, तो आई एक्स मीन्स नौ और उस पर एक रेकरिंग दे दीजिएगा नौ हज़ार। और दस हज़ार के लिए एक्स लिखकर उस पर रेकरिंग दे दीजिएगा, तब वो क्या हो जाएगा दस हज़ार। इस तरह आप आसान तरीके से एक से सौ तक भी सीख गए होंगे, साथ ही साथ एक से आप दस हज़ार तक भी लिखना सीख गए होंगे। आई होप कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, और यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।